झाड़ू pocha bartan ये तो हर दिन करती हूँ, अब जाला भी निकालना है, धूल भी झाड़ना है, कितना काम करूँ, साथ में पढ़ाना भी है। भाई एक बात बताओ, मैं सारे काम कैसे कर सकती हूँ? मेरे पास भी तो दो ही हाथ हैं, मुझसे नहीं होगा।
बस हवा निकल गई।
हाँ वैसे एक आइडिया है, आपकी भी डिमांड थी कि साफ सफाई से जुड़ी english बता दें मैम, तो क्यों ना मैं इन सभी चीज़ों से रिलेटेड आपको english बता दूं, मतलब सबके नाम भी और साथ ही साथ जो आप काम करते हैं इन सब के साथ वो भी, मतलब आपको साफ सफाई से जुड़ी सारी english आ जाएगी। वो कैसा रहेगा?
बहुत अच्छा लगेगा।
I know आपको चाहिए ये वीडियो, तो चलिए जल्दी से करते हैं शुरुआत इनको। तो अब आ जाते हैं इस गंदे से रूम में। Look at the state of this room, so dirty, yuck. करें क्या इसका? अब मैंने कहा सो डर्टी यक, इतना ही कहा, लेकिन कई तरीके हैं इस बात को बोलने के। आप देखो, अगर कोई भी चीज़ गंदी है या गंदा है, दिख रहा है गंदा, तो आप उसको बोलिएगा, जैसे कमरा है तो मैंने द रूम बोल दिया, पूरा घर ही आपका ऐसे फैला बिखरा गंदा सा पड़ा हुआ है तो आप बोलिए द हाउस इज, क्या बोलेंगे? A mess, the room is a mess, बड़ी बुरी हालत है। या फिर आप बोल सकते हैं द रूम इज मेसी। अब यहाँ पे अ मत लगा देना, फर्क देखना, जब मेस बोलोगे तो अ लगाओगे, जब मेसी बोलोगे तो अ नहीं लगाओगे। तो the room is a mess और the room is messy. The room is a disaster. अब ये डिजास्टर कब यूज़ करेंगे? जब बहुत ही बुरी हालत हो, मतलब बहुत ज़्यादा गंदगी हो, कि अगर मेहमान बोले कि हाँ भैया मैं आ रही हूँ, या ये तो बहन हो गई, कोई भी हो सकता है मेहमान में, बहन को तो आप ना नहीं बोलोगे, बट जब दूर के रिश्तेदार आते हैं ना, डिस्टेंट रिलेटिव जिन्हें हम बोलते हैं, तो आप बोलते हो एक मिनट एक मिनट अभी नहीं आना, एक काम करो आप एक घंटे बाद आना, ताकि आप जल्दी से घर की साफ सफाई कर लो, इज्जत का सवाल है, राइट। तो ये हो गए आपके पास तीन तरीके। बहुत ज़्यादा गंदगी तो ये वाला, गंदगी है बहुत ज़्यादा नहीं है तो ये दोनों, है ना अमेजिंग। इसी तरीके से आज मैं आपको इतनी सॉलिड चीज़ें बताऊंगी कि आप भी कहेंगे वाह kanchan, english सीखना मतलब english connection. Guys एक बात मुझे आप लिख के बताइएगा कि आप अपने घर की सफाई, सॉलिड वाली सफाई कब करते हैं? दिवाली, दशहरा या फिर होली? बड़े सारे ओकेजन्स हैं हमारे यहाँ, तो इतने फेस्टिवल्स हैं, इतना अच्छा है ना हमारा देश कि मतलब पूरे साल हम सेलिब्रेट ही करते रहते हैं। लिख के ज़रूर बताइएगा। चलिए जल्दी से करते हैं शुरुआत। You are watching me on English Connection, let's begin. तो अब बात करते हैं कि जब आपको साफ सफाई करनी हो तो आप कौन सा वर्ब यूज़ कर सकते हैं। देखिए, या तो आप बोल सकते हैं clean या फिर clean अप, दोनों का मतलब होता है साफ सफाई करना। I am cleaning my house, I am cleaning up my house, दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। किसी को बोलना है साफ करो, सो clean your room, अपना कमरा साफ करो, या फिर clean अप योर रूम। इसमें क्या है कि जैसे आपको मैंने मेसी रूम दिखाया, अगर आप उसे clean कर रहे हैं तो आप इसको यूज़ करेंगे। लेकिन कई बार होता है कि बहुत ज़्यादा गंदगी नहीं होती, बहुत ज़्यादा मेस नहीं होता, तो कुछ चीज़ें इधर उधर रखी हैं, जैसे कि आपके स्टडी टेबल पे कोई कप प्लेट रखा हुआ है, ठीक है। मैं आपको अगला स्लाइड दिखा दूं ताकि आप समझें उस चीज़ को।
तो जैसे थोड़ा बहुत कुछ फैला हुआ है या फिर थोड़े बहुत टॉयज इधर उधर पड़े हैं तो आप उन्हें उठा के उनकी जगह पे रखते हैं। मतलब थोड़ा सा, थोड़ी बहुत चीज़ें इधर उधर फैली हैं, बस उन्हें उठा के हटा रहे हैं, उन्हें सही जगह पे रख रहे हैं, तो आप वर्ब यूज़ करते हैं स्ट्रेटन अप या फिर टाइडी अप, ठीक है। तो चीज़ों को जगह पर रखना इनका मतलब होगा। So straighten up the room और टाइडी अप द रूम. जैसे कि ये लड़की क्या कर रही है, जा रही है कपड़ों को क्लोजेट में रखने, ठीक है, समझ में आया? इजी है, आप इस चीज़ को यूज़ ज़रूर कीजिएगा। अब हम आ जाते हैं, हमारा अगला जो वर्ड है वो है ब्रूम। तो हमारे यहाँ जो ट्रेडिशनल ब्रूम होता है, ब्रूम मतलब हो गया झाड़ू, उसे भी हम बोलते हैं ब्रूम, और ऐसा है तो भी हम उसे ब्रूम बोलते हैं। अब आगे हम झाड़ू लगाना वर्ब पे, ये तो आप समझ गए कि झाड़ू को बोलते हैं ब्रूम, झाड़ू लगाने को बोलते हैं स्वीप, और साथ ही साथ अगर आप अप का यूज़ करते हैं तो भी चलेगा। अब यूज़ कैसे करना है वो देखिए, मैं बोल सकती हूँ स्वीप द फ्लोर, मतलब फर्श पर झाड़ू लगाओ, ठीक है। या फिर अगर मैं फर्श का जिक्र नहीं कर रही हूँ, मुझे सिर्फ बोलना है झाड़ू लगा दो, तो मैं बोलूँगी स्वीप अप, स्वीप अप, ठीक है। अपने घर में किसी को ऑर्डर दें तो आप बोलें डोंट जस्ट स्टैंड अराउंड, इधर उधर खड़ी मत रहो, grab a broom and sweep up, झाड़ू पकड़ो और झाड़ू लगाओ, ठीक है, क्लियर। तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट था भाई। अब हम आ जाते हैं जाला पे। सबके घर में जाले लगते हैं। जाला को बोलते हैं हम कॉबवेब या फिर स्पाइडर्स वेब या फिर स्पाइडर वेब या फिर सिर्फ वेब भी आप बोल सकते हैं। मोस्टली ज़्यादातर लोग कॉबवेब बोलते हैं। तो आपको ये दिख रहा है यहाँ पे, ये जाला है हमारा, कॉबवेब है। अब है कि कॉबवेब ब्रश क्या है, जाला निकालने का ब्रश। ये जो ब्रश है ये कॉबवेब ब्रश है, इससे हम जाला निकालते हैं, तो उसे आप कॉबवेब ब्रश करके बुलाएं। कॉबवेब्स आर हैंगिंग, जाला लगा हुआ है या जाला लटक रहा है आपको बोलना है तो आप बोलेंगे cobwebs are hanging. Hanging, hang means लटकना। अब हम उसे हटाने की बात करते हैं कि जाला हटा दो या जाला साफ कर दो, आप ऐसे बोलते हैं। तो आप एक तो यूज़ कर लीजिए ब्रश ऑफ, क्योंकि आप ब्रश का यूज़ कर रहे हैं और ऑफ मतलब आप वहाँ से उसे हटा रहे हैं। So brush off the cobwebs, या फिर आप सिंपली एक वर्ब यूज़ कर सकते हैं remove the cobwebs. Clear? I am sure आप इसे अब बोल लेंगे। Guys, अगर आपको लगता है कि मैं आपकी थोड़ी भी मदद कर पा रही हूँ तो इस Video को Like ज़रूर कीजिएगा, और हाँ, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें ताकि बिना ढूंढे आपको मेरे वीडियोज़ मिल जाएं। अब हम आ जाते हैं अगले वर्ड पे जो कि है वैक्यूम। वैक्यूम जो है इसे हम वैक्यूम ही बोलते हैं, और वैक्यूम एक वर्ब भी है, तो ये आपका नाउन हो गया और ये आपका वर्ब हो गया। मतलब वैक्यूम मीन्स वैक्यूम, और वैक्यूम से सफाई करने की क्रिया को भी हम वैक्यूम बोलते हैं। सो वैक्यूम से सफाई करना, तो अगर मैं बोलूँगी वैक्यूम द फ्लोर, मतलब कि फ्लोर को वैक्यूम से साफ कर दो, यहाँ वैक्यूम वर्ब है। Have you vacuumed the stairs, क्या तुमने सीढ़ियों पर वैक्यूम से सफाई की।
क्लियर? अगला है मॉप। मॉप मतलब पोछा, तो ये जो है पोछा है हमारा। एंड जो क्रिया है ना कि पोछा लगाओ, पोछा लगाना, वो है मॉप या फिर मॉप अप। तो हम पोछा को भी मॉप बोलते हैं और पोछा लगाने को भी मॉप बोलते हैं। बकेट या फिर पेल बोलते हैं बाल्टी को, तो इसे आप बकेट भी बोल सकते हैं, पेल भी बोल सकते हैं। मॉप द फ्लोर, फर्श पर पोछा लगाओ। अब फिर से आ गए हम वहीं पे, मैंने कहा था कि फर्श पर झाड़ू लगाओ स्वीप द फ्लोर, और सिर्फ बोलना है झाड़ू लगाओ sweep up. The same way अगर सिर्फ आपको बोलना है पोछा लगाओ तो बोलिए मॉप अप। क्लियर? अगला है हमारा स्लाइड, क्या कहता है, डैम्प क्लॉथ। इसे आप क्लॉथ बोलेंगे, क्लॉथ हम बोलते हैं जैसे कि जो सिला हुआ कपड़ा नहीं है उसे हम क्लॉथ बोलते हैं। तो अगर मैं बात करूं इसकी तो ये आपका क्लॉथ हो गया, ठीक है। डैम्प क्लॉथ मतलब नम कपड़ा। First you wet the cloth, पहले आपने कपड़े को गीला किया, then you wring that out, मतलब निचोड़ा, तो अब वो गीला नहीं है, अब वो नम है। So damp cloth. Wipe means पोछना। अब मुझे कहना है टेबल पोछ दो, तो मैं बोलूँगी wipe the table. Wipe the table with a damp cloth, नम कपड़े से टेबल पोछ दो। क्लियर? पोछने के लिए वाइप का यूज़ करें। चलिए next, wipe something on something. अभी आप देख रहे थे वाइप मीन्स पोछना, लेकिन आप कुछ किसी चीज़ पर या किसी चीज़ से पोछते हैं तो आप वाइप ऑन का यूज़ करते हैं, ठीक है। Wipe your feet on the mat. अभी डोर मैट पर आप अपने पैरों को पोछते हैं तो क्या बोलेंगे, wipe your feet on the mat. या फिर आप टॉवल में अपने हाथ पोंछते हैं, ही वाइप्ड हिज हैंड्स, उसने अपने हाथ पोछे कहाँ, ऑन अ clean टॉवल, साफ तौलिए में। अगर आपको ऐसी वीडियोस और चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में दिल मांगे मोर लिख सकते हैं, या फिर आप मुझे टॉपिक बता दीजिए कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। अगला है हमारा डस्ट पैन, मतलब कूड़े का तसला बोल सकते हैं इसको। सो ये है हमारा डस्ट पैन, ये, और इसके साथ जो ये आता है इसे हम ब्रश बोलते हैं। एम्प्टी एक वर्ब है जिसका मतलब है खाली करना, तो एम्प्टी यूज़ करेंगे अगर कुछ खाली करना है, आपको डस्टबिन खाली करना है, आपको डस्ट पैन खाली करना है, तो एम्प्टी का यूज़ करें। Have you got a dust pan and brush, तुम्हें डस्ट पैन और ब्रश मिला। अब देखिए हम आते हैं brush the dirt into the dust pan. अब ब्रश से हम अगर उठा रहे हैं कूड़े को डस्ट पैन में तो क्या बोलेंगे, brush the dirt into the dust pan, या फिर sweep the dirt into the dust pan. Okay, the dust pan was full, dust pan भरा हुआ था, so she emptied it into the dustbin. ठीक है, तो उसने डस्ट पैन को डस्टबिन में खाली किया, मतलब इससे कूड़ा डस्टबिन में डाल दिया। अगला स्लाइड कहता है हमारा कचड़े के बारे में। तो कचरा बोलें या फिर कूड़ा बोलें, english में हम बोलते हैं गार्बेज, ट्रैश, रबिश, एंड इसे पढ़ेंगे, इसे रिफ्यूज़ मत पढ़िएगा, इसे आप पढ़ेंगे रेफ्यूज। रेफ्यूज ये एक फॉर्मल वर्ड है कूड़े के लिए, ठीक है। हाउस होल्ड रबिश, घर का कूड़ा। Throw away, sorry throw away मतलब फेंकना, ठीक है, थ्रो अवे।
थ्रो द ट्रैश अवे, कचरा या कूड़ा फेंक दो, ठीक है। सो थ्रो समथिंग अवे, ये आप यूज़ करेंगे। अभी आपको इतने नाम पता चल गए कूड़ा के लिए भी। अब हम आगे कहाँ फेंकते हैं, हम डस्टबिन या रबिश बिन बोलेंगे या गार्बेज कैन बोलेंगे या ट्रैश कैन बोलेंगे, कई नाम हैं। तो ये हो गया कूड़ेदान। I will empty the dustbin, मैं डस्टबिन खाली कर दूंगी। पुट द डस्टबिन आउट, आप रात में या सुबह घर से डस्टबिन बाहर रख देते हैं ना ताकि कचरे वाला आके ले जाए। So put the dustbin out मतलब घर के बाहर रख दो। Guys, अगर आप फेस्टिवल्स मतलब त्योहारों से जुड़े english सीखना चाहते हैं तो आपको यहाँ आई बटन पर क्लिक करना होगा, आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। एक एक करके सारी वीडियोस देखें, बहुत सारे वर्ड सीखें और अच्छे english बोलें। अगला वर्ड है हमारा डस्ट मतलब धूल, और डस्ट एक वर्ब भी है जिसका मतलब है धूल झाड़ना, और जिससे हम धूल झाड़ते हैं उसे हम डस्टर बोलते हैं, जो कि इसके हाथ में है। डस्ट द शेल्व्स, शेल्व्स पर जो धूल है उन्हें झाड़ दो। Dust the sitting room with a duster, sitting room को डस्टर से झाड़ दो मतलब धूल झाड़ दो। अगला है हमारा डिशेस। डिश हम बर्तन को बोलते हैं। डिशेस जब प्लूरल में यूज़ होता है तो मोस्टली इसका मतलब होता है जूठे बर्तन यूज़ किए हुए। तो हम बर्तन धोना जो क्रिया है इसके लिए हम डू द डिशेस बोल सकते हैं या फिर वॉश द डिशेस बोल सकते हैं, दोनों सही हैं। I will do the dishes, मैं बर्तन धो दूंगी, या फिर I will wash the dishes. Clear? अगला है ड्राई मतलब सुखाना। जब आप बर्तनों को सुखाते हैं ना कपड़े से पोंछ के, तो भी आप ड्राई बोल सकते हैं। He dried the dishes and put them away. By the way picture में शी है बट ये सेंटेंस ही की बात कर रहा है, ठीक है। तो उसने बर्तन को सुखाया और पुट देम अवे लिखा है, इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें हटा दिया दूर, उन्हें उनकी जगह पर रखा। ओके, अगला है हमारा लॉन्ड्री। लॉन्ड्री मतलब कपड़े। अब यहाँ पे जब हम बोलते हैं डू द लॉन्ड्री तो उसका मतलब होता है कि कपड़े धो दो। और लॉन्ड्री का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि गंदे कपड़े ही हैं, गंदे कपड़े जो कपड़े धुल रहे हैं उन्हें भी हम लॉन्ड्री बोलते हैं, जो तुरंत तुरंत धो के अभी आए हैं या सूख गए हैं तुरंत तुरंत, उन्हें भी हम लॉन्ड्री बोलते हैं। There was a pile of clean laundry on her bed. देखिए साफ है यहाँ पे कपड़े, तो भी हम लॉन्ड्री बोल रहे हैं, ठीक है। डू द लॉन्ड्री मतलब कपड़े धो दो। अगला है हैंग अप मतलब टांगना और टेक डाउन मतलब उतारना। तो कपड़े टांगने के लिए ये, उतारने के लिए ये। हैंग अप द लॉन्ड्री, कपड़े डाल दो। टेक डाउन द लॉन्ड्री, कपड़े उतार लो। तो जो आप डोरी पे कपड़े डालते हैं उतारते हैं उसके लिए। फिर है रग। रग का मतलब होता है कालीन, और जब हम झटकते हैं ना रग को या फिर डोर मैट है झटकते हैं तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं शेक आउट, जिसे आप झाड़ना भी बोल सकते हैं। शेक आउट द रग, रग झटक दो, जैसे ये लड़की यहाँ पर कर रही है, ठीक है।
अगला है स्क्रब, मतलब घिसना, रगड़ना। आप ब्रश से कोई चीज़ घिसते हैं तो स्क्रब यूज़ करें। स्क्रब द रग, रग को घिस दो या रगड़ दो। फिर है रैग। रैग का क्या मतलब है? फटा पुराना कपड़ा क्लीनिंग के लिए आप यूज़ करते हैं। जैसे कि टी शर्ट फट जाए, छेद हो जाते हैं, तो आप उसे कट कर लेते हैं और रख लेते हैं कि इससे मैं कोई काम कर लूँगा, कुछ साफ सफाई कर लूँगा। I wiped the window with a damp rag. Damp का मतलब आपको पता ही है, उससे मैंने खिड़की साफ की। इसी तरीके से आसान शब्दों में मैंने आपके लिए बनाए हैं कोर्सेज जो कि आपको मिल जाते हैं english connection ऐप पर। Guys, वहाँ पर फ्री कंटेंट भी है, पेड कंटेंट भी है, तो आपको बस और बस उसे इंस्टॉल करना है प्ले स्टोर से, अभी करें। अगला है हमारे पास स्क्वीजी। ये जो दोनों हैं ये स्क्वीजी कहलाते हैं। ग्लास साफ करने का टूल, विंडो पर विंडो को साफ करना, उसमें ग्लास लगा होता है तो हम इसका यूज़ करते हैं। इसमें एक तरफ स्पंज लगा होता है और एक तरफ रबर लगा होता है, ठीक है। और स्क्वीजी एक वर्ब भी है जिसका मतलब होता है उसी से साफ करना, स्क्वीजी से। Clean the windows with the squeegee, देखिए यहाँ पे एज अ नाउन यूज हुआ है, and squeegee off all the wet surfaces. Clear? तो दोनों के तरीके से इन्हें यूज करेंगे। अब आपके मन में पक्का आ रहा होगा कि कुछ साफ सफाई करूं ताकि इन सभी english वर्ड्स को मैं यूज कर पाऊं, तो जाइए जल्दी से कीजिए, लेकिन जाने से पहले Video को शेयर करते जाइए अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी अपने घर में साफ सफाई कर सकें। Guys, मैं आपसे मिलूंगी अगले Video में, आप प्रैक्टिस ज़रूर से करते रहिएगा। जय हिंद।